Hello friends, welcome to my youtube channel. Myself Prachi Tiwari from infiniteonlineclasses. Friend, जैसा कि आप लोग को पता है कि मई का महीना समाप्त हो चुका है, अब जून का महीना प्रारंभ हो रहा है। तो अब हम मई के जितने भी इम्पॉर्टेंट डेज हैं जो कि competitive exam में पूछे जाते हैं उनके बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहला आता है एक मई। एक मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है, यानी कि श्रमिक दिवस और मई दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है एक मई। अगला है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है तीन मई। तीन मई को विश्व स्वतंत्र प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। जैसा कि आप लोग सभी लोग जानते हैं कि मीडिया लोकतंत्र का चौथा आधार स्तंभ है, तो मीडिया का आम जनता को इसका महत्व बताने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं लोकतंत्र की। तो लोकतंत्र के चार स्तंभ हैं। पहला है न्यायपालिका, दूसरा है कार्यपालिका, तीसरा है विधायिका और चौथा है मीडिया। मीडिया की स्वतंत्रता के बारे में आम जनता को जागृत करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है चार मई। चार मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि चार मई उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को पहली बार यह दिवस मनाया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में ऑस्ट्रेलिया में झोपड़ियों की आग को बुझाने के समय पांच लोगों की मृत्यु हो गई थी। उनको धन्यवाद देने के लिए और जितने भी फायर फाइटर होते हैं उन सभी का शुक्रिया अदा करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। अगला है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है आठ मई। आठ मई अठारह सौ तिरसठ ईस्वी को इसकी शुरुआत हुई थी और इसके, इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में। रेड क्रॉस डे के संस्थापक और उस, उनकी शांति के लिए पहले नोबेल पुरस्कार विजेता जीन हेनरी ड्यूटैन के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में ये दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं इंडियन रेड क्रॉस की। तो इंडियन रेड क्रॉस एक स्वैच्छिक और मानवतावादी संगठन है जो दूसरे देशों में लगभग सात सौ से भी अधिक शाखाओं का एक नेटवर्क है, जो आपातकाल के समय सभी को राहत पहुंचाता है, सबकी मदद करता है। इसी, इसी को रेड क्रॉस डे कहा जाता है। नेक्स्ट है प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है ग्यारह मई को। ग्यारह मई को प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं कि ये दिवस क्यों मनाया जाता है। तो इसका कारण है ग्यारह मई उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इसकी शुरुआत की थी।
इसी दिन तकनीकी क्रांति आई थी और यह दिन भारत की विज्ञान में दक्षता और प्रौद्योगिकी के विकास को दर्शाता है। स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी की स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी की अगुवाई में राजस्थान के जैसलमेर के पास में पोखरण में सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। इसी दिन की याद में यह दिवस मनाया जाने लगा। इसके अलावा इसी दिन डिड्रो यानी कि defence research and development organisation में स, ने सतह से हवा को पहली बार सफल मिसाइल परीक्षण किया था। इसीलिए इन दोनों दिवस के याद में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है ग्यारह मई को। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है बारह मई को। फ्लोरेंस नाइटिंगेल की वर्षगांठ पर पूरी दुनिया में यह दिवस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 12 मई उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है पंद्रह मई को। पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत पंद्रह मई उन्नीस सौ तिरानबे ईस्वी में इस दिवस को संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा प्रारंभ किया गया था। यह अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस यह दर्शाता है कि समस्त राष्ट्र यानी कि विश्व के सभी देश आपस में एक परिवार की भांति रहते हैं। और आज के आधुनिक ज़माने में इसका महत्व ये है कि जो परिवार का विघटन लगातार हो रहा है, इसको रोकने के लिए और आम जनता को इसका महत्व समझाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है सत्रह मई। अब ये दिवस क्यों मनाया जाता है? सत्रह मई अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन आधुनिक समय में इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में माना जाता है। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार की स्थापना की याद के रूप में यह दिवस यह दिवस मनाया जाता है। इंटरनेट तथा वैश्विक जागरूकता बढ़ाने के लिए इस दिवस का आरंभ किया गया था। नेक्स्ट है, विश्व संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 18 मई। 18 मई उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र में संग्रहालय की विशेषता एवं महत्व को समझाने हेतु अंतर्राष्ट्रीय महासंग्रहालय दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया था। संग्रहालय में ऐसी अनेक चीज़ें सुरक्षित रखी जाती हैं जो मानव सांस्कृतिक धरोहर और प्रकृति को दर्शाती हैं।
इसीलिए हर साल अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। अगला है, आतंकवाद विरोध दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 21 मई। 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद दिवस मनाया जाता है। 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को तमिलनाडु के श्री पेरम्बूटर में पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी। इस दिन को हर सरकारी कार्यालय में, उपक्रम में, सरकारी संस्थाओं में आतंकवाद विरोध दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन सभी सरकारी संस्थान में आतंक के विरोध शपथ दिलाई जाती है तथा देश के युवा पीढ़ी को आतंक से बचने के लिए और सही रास्ते पर चलने के लिए जागरूक किया जाता है। अगला है, जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 22 मई। 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल तथा भाई दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 24 मई। 24 मई को इसकी शुरुआत सबसे पहले अमेरिका में हुई थी और इसी दिन को भाई दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। अमेरिका का मानना था कि सभी राष्ट्र आपस में भाई की भांति व्यवहार करें, अर्थात एक दूसरे की ज़रूरतों पर उनका सहयोग करें तो तो विश्व में कोई भी समस्या उत्पन्न नहीं होगी। इसीलिए हर वर्ष 22 मई को राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय भाई दिवस तथा राष्ट्रमंडल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय शांति सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 29 मई। 29 मई को संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय शांति सैनिक दिवस मनाया जाता है। अब इसकी शुरुआत क्यों हुई थी, इसके लिए चलिए बढ़ते हैं आगे। संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 29 मई को मनाया जाता है। उन सभी महिलाओं पुरुषों को श्रद्धांजलि देने हेतु तथा धन्यवाद देने हेतु जिन्होंने अपने देश, अपने भूमि के लिए, अपनी जन्मभूमि के लिए अपने प्राण न्यौछावर कर दिए, यानी कि हमारे जितने भी आर्मी सोल्जर ऐसे उन सभी का धन्यवाद देने के लिए 29 मई को यह दिवस मनाया जाता है। अगला है, तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो अभी जस्ट एक दिन पहले ही मनाया गया था, 31 मई को। 31 मई को यह दिवस मनाया जाता है। संपूर्ण देश में अर्थात संपूर्ण विश्व में तंबाकू को त्याग कर सरल जीवन शैली को अपनाने हेतु यह दिवस मनाया जाता है। जनता का ध्यान शराब, नशा, गुटखा इन सभी चीज़ों से हटा करके स्वस्थ जीवन शैली पर लाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है।